गुड मॉर्निंग बच्चों, 2020 टेक में आप सभी का स्वागत है। बच्चों जैसे जान रहे हो कि आज हम लोग Motion Part 9 करने वाले हैं। ओके, इससे पहले पार्ट 8 तक मैं वीडियो बना चुका हूँ और वे सभी जो जिस जो वे सभी जितने वीडियो हैं एक प्लेलिस्ट में मैंने ऐड करके रखा, ठीक है। उन वो प्ले लिस्ट का मैं क्या करूँगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा, आप जाके वे सब वीडियो देख लेना। देखने से क्या होगा ना कि आगे जो भी आने वाला है वीडियो, ओके, आगे जो भी आने वाला वीडियो पार्ट 10, 11, 12, ओके, आज तो पार्ट 9 है, पार्ट 10, 11, 12 जो भी आने वाला है उसमें मतलब दिक्कत नहीं होगा आपको समझने में, ओके, क्योंकि वहाँ पे मैंने बेसिक बताया है। ओके, आप देखो, अब ये आप मत सोचना कि पार्ट 9, पार्ट 10, पार्ट 11, 12 तक जाएगा। आप ये चीज़ देखो कि आप सीख कितने रहे हो। ओके, मैं आप देख रहे हो कि मैं 30 मिनट से ज़्यादा वीडियो नहीं बना रहा। क्यों नहीं बना रहा? क्योंकि लंबा खींचना एक बड़ा ये नहीं है। आप सोच रहे हो कि सर इतना छोटा वीडियो बना, नहीं, छोटा वीडियो मैं नहीं बना रहा, मैं कम समय में ज़्यादा कंटेंट देने की कोशिश कर रहा। Okay, with knowledge, with knowledge, ना कि ऐसा नहीं कि आपके सिर के ऊपर से पार हो जाए। ओके, मैं आपको इस तरह का नॉलेज दे रहा हूँ, मीन्स कम समय में कंटेंट थोड़ा ज़्यादा जा रहा है। ओके, इससे क्या होगा ना कि बच्चे मतलब समझेंगे, अच्छी तरीके से समझेंगे, डीपली मैं समझा रहा हूँ और ये दिमाग में सेट होता जाएगा। ओके, बच्चे क्या करते, सिर्फ पढ़ते समझते नहीं। साइंस एक ऐसा ऐसा सब्जेक्ट है कि जो समझना बहुत ही ज़रूरी है। ओके, <clears throat> तो समझो कैसे क्या हो रहा है। ओके, तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं। लेकिन आप यदि इससे इससे पहले आप यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कर लेना। इससे क्या होगा कि आगे का जो भी वीडियो आएगा, मीन्स इस सीरीज़ में जो भी वीडियो चल रहे हैं वे सभी का लिंक आप सभी के डिस्क्रिप्शन मतलब आपके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा। ओके, और एक चीज़ class 9th वाले स्टूडेंट्स को मैं ये बता दूं कि कुछ समय मतलब दो एक दिन में, एक से दो दिन में मैं क्या कर रहा हूँ, सोशल साइंस का स्टार्ट करने वाला हूँ। मैथ का तो भी स्टार्ट नहीं कर पा रहा, ठीक है। अप्रॉक्स 20 मई से स्टार्ट शायद स्टार्ट कर दूँ। ओके, 20 मई से पहले ही स्टार्ट कर दूँगा। ओके, 2 या 3 दिन में उसको भी ले, लेते आऊँगा। तो कल से या परसों से आप देखना ना कि एसएसटी का भी मैं वीडियो लेके आ रहा हूँ, जो कि हिस्ट्री का होगा। ओके, उस, उसमें मैं सारी सारी चीज़ों को बताऊंगा। ओके, सोशल साइंस का सीरीज स्टार्ट होने वाला है, इसलिए जिनको ज़रूरत है उन तक शेयर कर दो। ओके, तो चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं। वीडियो को शेयर करो, लाइक करो, ओके, और शेयर करो, उन तक पहुंचाओ। ओके, तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं। ओके, हम लोगों ने पिछले दिन कहाँ तक देखा था, uniform circular Motion मीन्स क्या, सर्कुलर मोशन मतलब हम, हम लोगों ने पिछले दिन ये सब मतलब ग्राफिकली हम लोगों ने क्या किया था, समझा था। ओके, क्या क्या समझा था, पहला फार्मूला तो ये आया था, मतलब ये थर्ड फार्मूला था। ओके, सेकंड फार्मूला जो हम लोगों ने यहाँ पे डिराइव किया था, ओके, यहाँ पे, ओके, और फर्स्ट फार्मूला जो हम लोगों ने यहाँ पे डिराइव किया था। ओके, पार्ट आज ये तो 9 है, Motion Part 10 में क्या था, Motion Part 8 में क्या है, ये इस, इसका मतलब दिया हुआ डिस्क्रिप्शन अच्छे तरीके से आप देखो, जाके समझो। ओके, अच्छा देखो यहाँ पे uniform circular Motion एक्चुअली में होता क्या है। Okay, when a body और an object moves in a circle it is called circular motion. Okay, circular motion में ये रहता है। ओके, मतलब when a body और object moves in a circle circle it is called circular motion. Okay, circle में रहता है। ओके, जो मतलब गोल गोल घूमे उसे सर्कुलर मोशन कहते हैं। When a body moves in circle, okay, circle में घूमता है, सिंपल, कुछ करना नहीं है, सर्कुलर पैथ रहेगा। ओके, कैसा रहेगा uniform circular Motion, कैसा रहेगा? सर्कुलर। जैसे आप देखो यहाँ पे बच्ची झूला झूल रही तो ये गोल गोल घूमेगा ऐसे, वो सब ये डिस्क भी क्या यहाँ पे डिस्क ड्राइव में घूमेगा। ओके, यही हो गया। अच्छा ये देखो ये सब अलग अलग चीज़ दिया है, मतलब ये स्क्वायर ट्रैक है, हेक्सागोनल ट्रैक है, ऑक्टागोनल ट्रैक है, ओके, ये सर्कुलर ट्रैक है, कुछ है नहीं, बस ये सर्कुलर बताया कैसे क्या है। यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं, देखो यहाँ पे क्या है, मतलब सर्कुलर uniform circular Motion से कुछ पॉइंट्स हैं, उन सभी चीज़ों पे हम लोग आज गौर करने वाले हैं। ओके, देखिए यहाँ पे क्या है, व्हेन अ बॉडी, एक मिनट बगल में, हाँ okay, when a body moves along a circular path, okay, then its direction of motion keeps changing continuously. Okay, direction और मोशन हमेशा क्या करता है, बदलता है। ओके, मीन्स जैसे अब इधर जा रहा है तो घूम गया, अब इधर घूम गया, तो अब जैसे इधर घुमा तो फिर इधर घूम गया, तो ये सर्कुलर मोशन ही ना है, ये क्या है सर्कुलर। जैसे ये ईस्ट में जा रहा था, अब जैसे घूम गया तो इधर साउथ में आ गया, ओके, ऐसे फिर घुमा तो ऐसे अब ए, नॉर्थ में गया, नॉर्थ में जाते जाते वेस्ट में गया, फिर आपको ऐसे ईस्ट में आ गया। ओके, तो क्या सर्कुलर मोशन है ये। जैसे यहाँ पे दिखाया, देखिए यहाँ पे ईस्ट में गया, घूमते घूमते फिर साउथ में आ गया, फिर ऐसे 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 घूमते नॉर्थ नॉर्थ तरफ उठा, तो गोल गोल घूम रहा। ओके, तो वही चीज़ यहाँ बताया है कि ये then its direction of motion keeps changing, मतलब उसका डायरेक्शन हमेशा क्या होता है, चेंज होते रहता है। ओके, यहाँ समझने वाली बात ये है। ओके, अच्छा यहाँ पे देखिए एक चीज़ और है, क्या है यहाँ पे देखो आप लोग, सिंस द velocity changes, उसका वेलोसिटी भी चेंज होता है, therefore motion along circular path is accelerated. Motion कैसा रहता है, मतलब एक्सेलरेटेड मीन्स क्या, एक्सेलरेट कर रहा है, बढ़ते जा रहा है। ओके, वेलोसिटी क्या कर रहा है उसका, बढ़ते जाता है। आप इसे बचपन में महसूस किए होगे, कैसे महसूस किए हो तो आप देखे होगे कि बचपन में क्या सभी को, मैं भी, मैं क्या करता था बचपन में, मैं बचपन की यादें आप सभी के साथ शेयर कर लूँ। ओके, तो देखो मैं एक रस्सी लेता था, इस रस्सी के एक छोर पर मैं एक छोटा सा गिट्टी बाँध देता था, बड़ा सा गिट्टी रहता था, आता था, ठीक है, रोड पे खेलते खेलते उठा लिया, ओके, खेलते खेलते तो खेलते खेलते उठा लिया और मैं बोला कि नहीं नहीं आज मैं ऐसे खेलूँगा। तो मैं घर आता था, रस्सी लेता था और एक छोर पे बाँध दिया और इस छोर को मैं हाथ में पकड़ लेता था, ओके, फिर इसको हाथ में पकड़ के ऐसे ऐसे मतलब हाथ में लेके ऐसे लेके ये रस्सी ऐसे इसको धीरे धीरे घुमाए घुमाए घुमाए, धीरे धीरे घुमा, डायरेक्शन चेंज किया। फिर ये क्या एक समय ऐसा आता था ये पूरा तेज़ी में घूमने लगता था, पूरा तेज़ी में, ओके, पूरा तेज़ी में घूमने लगता था। तो वो क्या होता है, धीरे धीरे स्पीड बढ़ता है, ओके, धीरे धीरे क्या होता है, स्पीड बढ़ता है, वेलोसिटी मतलब एक्सेलरेट होता है, ओके, वेलोसिटी क्या होता है, एक्सेलरेट हो जाता है सर्कुलर पैथ में, ओके। तो वही चीज़ है, इसमें पूछेगा डिस्प्लेसमेंट तो आप क्या बोलेंगे, जीरो। डिस्प्लेसमेंट क्या हो रहा है इसमें, जीरो, लेकिन डिस्टेंस कवर कर रहा है, एक राउंड, दो राउंड, तीन राउंड, ठीक है। तो सर्कुलर पैथ में हमेशा डिस्प्लेसमेंट जीरो होता है, ये बात ध्यान रखना आप सभी जानते होगे, बहुत कोई, बट बहुत कोई नहीं भी जानते होगे, ओके। जो टेंथ पास करके इलेवन ट्वेल्व में वो लोग तो जानते होंगे, बट बच्चे जो बच्चे जो नाइन्थ में नया नया आए हैं वे उनको नहीं ना मालूम है, तो उन सभी के लिए मैं बता दे रहा हूँ, ओके। कुछ कुछ जानते भी होंगे, ऐसा नहीं है, ठीक है, ओके। समझ में आ रहा है कैसे क्या हो रहा है। तो अगला पॉइंट देखिए यहाँ पे क्या है कि when a body moves in a circular path, okay, with a uniform speed, okay, its motion is uniform circular motion, means एक यूनिफॉर्म स्पीड से जा रहा है, एक, एक सेकंड में भी इतना ही था स्पीड, अगले सेकंड में भी इतना ही स्पीड था, ओके। तो क्या है, uniform circular Motion है, ओके। इसका सर्कल में uniform Motion रहना चाहिए, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, uniform circular Motion बोलते हैं, ओके। मेरे ख्याल से बहुत समझ रहे होगे, ऐसा भी नहीं है, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या है, Circular Motion is accelerated, ठीक है, हाँ ये एक्सेलरेटेड रहता है, इस चीज़ को याद रखना, ओके। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, जीरो होता है, आगे शायद हम लोग पढ़ेंगे, देखना ना आगे शायद पढ़ेंगे, हो भी सकता नहीं भी हो सकता। देखो यहाँ पे the motion in a circle with constant speed an example of accelerated motion, okay, accelerated motion का एक एग्जाम्पल है, ओके। सर्कुलर मोशन क्या है, एक accelerated Motion का एग्जाम्पल है, जिसमें क्या होता है, स्पीड में not change, speed हो सकता है चेंज बट क्या डायरेक्शन चेंज होता है कंटिन्यूसली, ओके। अच्छा यहाँ देखो क्या है, a force is needed to produce a circular motion, एक फोर्स चाहिए। अब देखो धीरे धीरे घुमा रहे हो ऐसे ऐसे, फिर एक समय तेजी आ जाता है, ओके, तो उसमें एक फोर्स लगता है, okay. The force which is needed to make an object travel in a circular path is called centripetal force, okay. जो मतलब सेंटर पे फोर्स लगता है। अब जैसे ऐसे, अब जैसे कि ये इसमें आप, आप एक ईंट बांधे हो, ओके, गिट्टी बाँध दिए हो, इस छोर पर इस हाथ से पकड़े हो, तो इसके थ्रू एक यहाँ फोर्स लग रहा है, यहाँ पे कहाँ फोर्स लग रहा है, यहाँ पे वो कौन सा फोर्स लग रहा है, सेंटीपीटल फोर्स, क्योंकि जब इसको ऐसे गोल गोल घुमाओगे तो ये तो सेंटर ना हो गया इसका, ओके।
समझ रहे हो बात को? जैसे ये मान लो ये यहाँ पे बांधा हुआ है, यहाँ पे मान लो आप कुछ ईंट वगैरह बांधे हो, इसे आप हाथ में पकड़ो तो ये जब यहाँ से घुमाओगे ऐसे तो ये ऐसे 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 घूमेगा, ऐसे ऐसे घूमेगा। ओके, तो ये जो सेंटर है ना, सेंटर, इसी सेंटर पे सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है। ओके, तो वही चीज़ यहाँ बताया है कि the force which is needed to make an object travel in a circular path is called centripetal force. Okay, it is acted on the center. Okay, ये भी होगा, लिखा है नहीं लिखा? In the case of planets moving around the sun, the centripetal force is gravitational pull, okay, of sun. Okay, and in the in this case satellite moving around the sun, around the earth, the centripetal force is force of gravity of earth. Okay, ये बात को आप लोग समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो तो ठीक है, एक बार मैं समझा दे रहा हूँ। बहुत कोई हो गए समझ रहे हो, बहुत कोई नहीं समझ रहे होगे तो देखो क्या है ये, इसका कहने का मतलब क्या है कि ध्यान से समझ क्या है। जैसे कि मान लो ये सन है, ये क्या सन है, चारों ओर क्या घूम रहा है, ये अर्थ घूम रहा है। ओके, ये क्या अर्थ है, तो इसका जो मतलब सन का जो ग्रेविटी है अर्थ को खींचे हुए है जिस फोर्स से, ओके, उसे क्या बोलते हैं, ग्रेविटेशनल फोर्स बोलते हैं। ओके, ग्रेविटी ऑफ फोर्स, यही क्या सेंट्रीपिटल फोर्स है, किसका, the centripetal force is force of force. यहाँ देखो क्या है यहाँ पे कि centripetal force is gravitational pull of sun. Sun क्या कर रहा है, अर्थ को अपने ओर खींच रहा है। ओके, अर्थ को अपने ओर खींच रहा है। ओके, ये चीज़ वही बोल रहा था, centripetal force is gravitational pull of sun, gravitational pull of sun. And in case of satellite moving around the earth, okay, जैसे मान लो ये अर्थ है, ओके, ये क्या है, अर्थ है, अर्थ है, और सैटेलाइट ऐसे ऐसे घूम रहा है, ओके, ऐसे क्या घूम रहा है, तो ये जो, ये जो अर्थ है ना, अर्थ का जो ग्रेविटी है ना, ग्रेविटी अर्थ का, ये एक पुल, ये ग्रेविटेशनल पुल है किसका, मतलब ग्रेविटेशन फोर्स करके मतलब सैटेलाइट को अपने और अंदर साइड रखे हुए हैं, मतलब एक फोर्स से, वो क्या सेंट्रीपिटल फोर्स को मतलब बनाए हुए, एक तरह से बोलो तो यहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स भी लग रहा है। ओके, सेंट्रीपिटल फोर्स कौन सा है, तो फोर्स ऑफ ग्रेविटी है। ओके, सेंट्रीपिटल फोर्स कौन सा है, तो force of gravity of earth. Okay, इसको ऐसे समझो, प्रैक्टिकली समझोगे तो अच्छा समझ, नहीं इसको समझ में आया है दस मिनट क्या करो, रिवाइंड कर लें, दस मिनट नहीं अभी तो ग्यारह मिनट ही हो रहा है। ओके, पाँच मिनट तीन मिनट रिवाइंड कर लेना, समझ में आ जाएगा। ओके, अच्छा ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्या है, artificial satellite move in uniform circular motion around the earth, okay, due to centripetal force. Okay, example of uniform circular motion, ध्यान रखना, uniform circular Motion.
का एग्जाम्पल क्या आर्टिफिशियल सैटेलाइट है, moves in uniform circular motion. Artificial satellite में समझ रहे हो, दो तरह का सैटेलाइट होता है, एक होता है नेचुरल, ओके, बहुत से बच्चे नहीं जान रहे, बता दे रहा हूँ, एक होता है नेचुरल, एक होता है आर्टिफिशियल। ओके, आर्टिफिशियल जो धरती से भेजता है, मतलब बना बना के भेज रहा है। ओके, जैसे मंगल मिशन सुन रहे हो कि चंद्रयान टू वगैरह सब सैटेलाइट वगैरह कुछ कुछ भेज रहा है, तो वे सब जो है ना आर्टिफिशियल कहलाते हैं। ओके, सैटेलाइट जो बना के भेजा जा रहा है धरती से, ओके, उसको आर्टिफिशियल। और नेचुरल जो मतलब प्रकृति द्वारा दिया, जैसे कि मून, मून क्या है, नेचुरल सैटेलाइट है, याद रखना नाइन्थ वाले बच्चे। <clears throat> अच्छा, यहाँ देखो क्या है, the motion of satellite around the earth is accelerated. Okay, ठीक है, सर्कुलर मोशन तो ऐसे भी एक्सेलरेटेड रहता है, मैं आप लोग शुरू में बताया था। Okay, moon moves in uniform circular motion around the earth. Okay, ये भी क्या एक्सेलरेटेड है, अर्थ इज एक्सेलरेटेड, ठीक है, moon around the earth is accelerated, moon around the earth is accelerated. Okay, और क्या देखो, the earth moves around the sun in uniform circular motion. Okay, earth भी क्या सन के चारों ओर घूम रहा है, तो uniform circular Motion से ही घूम रहा है। ओके, देखो यहाँ पे एग्जांपल में बताया। ओके, यहाँ पे दो, आप ये देखिए इस एक ही फिगर में दो दो चीज़ बता दिया। क्या बताया, ये सन है, सन को, सन एक ग्रेविटेशनल पुल बनाए रख हुए हुए है जिससे कि अर्थ इसी ऑर्बिट में घूम रहा है। ओके, और ये पुल को मतलब क्या बोल सकते हैं, सेंटीमीटर फोर्स बोल सकते हैं। ओके, पहला तो एग्जांपल ये दिया है, और इसी फिगर में एक एग्जांपल क्या दे दिया है कि अर्थ है ना, जो ये अर्थ है वो क्या क्या नहीं, जो मून को एक फोर्स से अटैच किए हुए है जो कि ग्रेविटेशनल फोर्स है। ओके, और इसको क्या बोल सकते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स बोल सकते हैं। ओके, एक ही फिगर में दोनों चीज़ बता दिया है, ठीक है। ओके, अच्छा ये देखो यहाँ पे एक चीज़ और है, क्या है तो देखो यहाँ पे एन एथलीट और cyclist moving on a circular track. Okay, moving along a circular track with constant speed. Okay, with a constant speed exhibit uniform circular motion. Okay, एक यहाँ पे देखो दिया हुआ है, यहाँ फिगर में दिया हुआ है, मतलब ट्रैक देखो यहाँ पे ट्रैक, ये सब क्या है ट्रैक ऐसे देखो नीचे बना हुआ है वाइट से, ठीक है, वाइट इधर वाइट और इधर वाइट, मीन्स इसी ट्रैक के अंदर इसको घूमना है। ओके, दौड़ना है, तो वे सब भी एक क्या मतलब सर्कुलर ट्रैक बना जो कि कांस्टेंट स्पीड से बढ़ते जाते हैं। ओके, एक्सेलरेट करते हैं, धीरे धीरे स्पीड बढ़ाएंगे तभी ना जीतेंगे रेस, तो वही चीज़ है। ओके, एक चीज़ ध्यान देने वाली बात क्या है यहाँ पे, आप लोग ध्यान थोड़ा देना। अब जब मेन चीज़ मैं बताने जा रहा हूँ, ठीक है, पहले इस पॉइंट को देख लेते हैं, उसके बाद the tip of second hand, okay, hand watch exhibit uniform circular motion on a circular dial of watch. Okay, the motion of the tip of second hand, second hand of a watch is accelerated. Okay, speed of, यहाँ पे देखो क्या, the speed of tip, tips of second hand is constant, okay, but its velocity is not constant, okay, because the direction of the motion tip always changing, okay, thus the motion tips is accelerated. Okay, hmm. आप आसान भाषा में समझो ना, जो कि uniform circular Motion है, एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि uniform circular Motion, ओके, आपसे एग्जाम में कैसे पूछेगा ना कि uniform circular Motion आप कैसे कह सकते हो कि accelerated Motion है, आप ये कैसे कह सकते हो, ये क्वेश्चन आ सकता है मे बी। आप इसे क्या करो, नोट कर लो। ओके, वी वी आई पॉइंट है ये। क्या वी वी आई पॉइंट है कि क्वेश्चन आपको दे देगा ना कि how you can say uniform circular Motion is accelerated Motion, कैसे है। आपसे ये पूछ सकता है कि जो मतलब अर्थ है सन के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, वो accelerated Motion कैसे है, यू, उसको uniform motion, uniform circular Motion है, मीन्स वो तो ऐसा नहीं कि धीरे धीरे स्पीड बढ़ाने लगेगा, ओके, तो उसको एक्सेलरेट तो नहीं हो रहा है, लेकिन ये कैसे एक्सेलरेट कहा, मतलब कैसे एक्सेलरेट कहा जा रहा है। ओके, आपको ये क्वेश्चन आ सकता है, how you can say the uniform circular Motion is accelerated Motion, ये कैसे, क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि देखो यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है ना कि जब यूनि-, जब सर्कुलर मोशन में कोई पर्टिकुलर थिंग घूम रहा है तो डायरेक्शन को चेंज कर रहा है, डायरेक्शन चेंज हो रहा है तो मतलब वेलोसिटी क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। ओके, velocity change होने का मतलब यही है कि एक्सेलरेट हो रहा है। ओके, आप इसे ऐसे समझो। ओके, तो मतलब उसका डायरेक्शन बदल जा रहा है, डायरेक्शन बदलने से क्या हो रहा है, वेलोसिटी मतलब कांस्टेंट नहीं रह रहा है, जिसके कारण हम इस, इसको ये बोल सकते हैं कि वो क्या accelerated Motion है। ओके, इस चीज़ को ऐसे समझ लो। ओके, अब इसे अपने वर्ड में बनाना, कैसे बनाना है तो देखो फिर से मैं बता दे रहा हूँ। आपसे क्वेश्चन क्या पूछेगा कि uniform circular Motion कैसे है, एक्सेलरेटेड है, ठीक है, हाउ एक्सेलरेटेड। ओके, ये क्वेश्चन आ सकता है। एक दूसरा क्वेश्चन क्या आएगा कि जैसे कि मान लीजिए पूछ देगा कि अर्थ सन के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, okay, earth is revolving around the sun, it is accelerated और it is uniform circular Motion, how it is uniform circular Motion तो नहीं बो, ये बोलेगा, क्योंकि बच्चे तो समझ जाएँगे हाँ कि ये घूम रहा है तो एक ही स्पीड से ना घूमेगा। ये तो क्वेश्चन नहीं देगा कि how you can say earth is, earth moving around the sun is a uniform circular Motion, ये क्वेश्चन वो नहीं देगा। वो क्या देगा सेकंड, ये तो पहला क्वेश्चन तो मैं बताया। ओके, सेकंड क्वेश्चन क्या देगा कि How you can say earth is earth revolving around the sun, earth earth revolving around the sun is accelerated motion, how you can say? तो इसका दोनों का आंसर क्या होगा कि जब कोई पर्टिकुलर थिंग सर्कुलर मोशन में, uniform circular Motion में घूमता है तो वेलोसिटी को चेंज कर देता है। <clears throat> सॉरी, वेलोसिटी नहीं, जब अब इसको ध्यान से सुना, जो सर्कुलर मोशन में कोई पर्टिकुलर थिंग्स चलता है, ओके, तो कंटिन्यूसली क्या कर रहा है, डायरेक्शन को चेंज कर रहा है, ठीक है। डायरेक्शन चेंज होने से क्या हो रहा है कि वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं रहता है, ठीक है, वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं रह रहा है, जिसके वजह से हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये accelerated Motion है। ओके, ये क्या है, accelerated Motion है। ओके, इस तरह से होगा। <clears throat> समझे बात को, क्या है कैसे है? तो याद रखना uniform circular Motion हमेशा क्या होता है, accelerated Motion होता है। ओके, अच्छा यहाँ पे आ जाओ, आ, देखो एक मिनट, देखो यहाँ पॉइंट, एक पॉइंट गौर करने वाली बात यह है कि uniform linear motion is not accelerated motion. Accelerated motion means क्या, जो सर्कल में मूव करता है। यूनिफॉर्म लीनियर मोशन क्या होता है, लीनियर मीन्स सीधा, स्ट्रेट लाइन। ओके, तो वो it is not accelerated. Okay, it is मतलब तो वहाँ पे डायरेक्शन तो चेंज नहीं, वो सीधा सीधा जा रहा है, वो लीनियर में जा रहा है, तो वो वहाँ पे एक्सेलरेटेड नहीं कहा जाएगा। ओके, ये भी कारण है, ठीक है। यहाँ देखो, यहाँ पे, यहाँ पे देखो लास्ट में जो मैं सुबह ऊपर में बताया वही यहाँ बताया, uni-, so uniform circular Motion ही accelerated Motion, ठीक है। लास्ट यही बता दी जो मैं अभी डिस्क्राइब किया आप सभी को। ओके, अच्छा देखो यहाँ पे क्या है, अब हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। To calculate the speed of body in uniform circular Motion में, जब uniform circular Motion में कोई बॉडी है तो उसको कैसे हम पता करेंगे उसका स्पीड। तो देखो वेलोसिटी क्या होता है, two pi r by T, means क्या, टू पाई आर क्या होता है, सरकमफ्रेंस होता है, टी मतलब टाइम, मतलब कितना जा रहा है, मतलब इतना से इतना कवर किया, मतलब यहाँ से स्टार्ट हुआ ऐसे ऐसे चलते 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 यहाँ पहुँच गया, कितने सेकंड में पहुँचा, ठीक है। तो डिस्टेंस बाई ये डिस्टेंस ना कवर किया जी, बाई टाइम जितना यहाँ से आने में लगा, तो two pi r by T किया, वही किया। ओके, सरकमफ्रेंस क्या होता है, two pi r by T होता है, टू पाई आर होता है, सरकमफ्रेंस क्या होता है, टू पाई आर होता है। ओके, ऐसे यहाँ से स्टार्ट किया, ऐसे ऐसे गया, यहाँ पहुँचा, ठीक है। सरकमफ्रेंस क्या होता है, यहाँ से स्टार्ट किया, ऐसे ऐसे गया, ये सरकमफ्रेंस एक हो गया, तो टू पाई आर हो गया इसका सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल। और यहाँ से यहाँ, जैसे यहाँ से स्टार्ट किया, ऐसे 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 आते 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 जितना सेकंड लगा बाई टी कर दिए, तो ये पूरा तो डिस्टेंस हो गया, और टाइम यहाँ से यहाँ तक में कितना लगा, टी, तो वी निकल गया हमारा। ओके, वही चीज़ यहाँ किया है। Okay, two pi r by T. Okay, pi के जगह हम लोग ट्वेंटी टू बाई सेवन लिख सकते हैं। ओके, और कुछ नहीं करना है।
देखो यहाँ पे क्या है, a cyclist goes around a circular track once every two minute. Okay, a cyclist goes around a circular track once in once every in two minutes. Okay, एक सर्कुलर ट्रैक है, ओके, सर्कुलर क्या है, ट्रैक है। Okay, a cyclist goes around a circular track once every two minute, मतलब यहाँ से स्टार्ट किया, ओके, ऐसे स्टार्ट किया, मीन्स एक राउंड लगाया दो मिनट में। Okay, if the radius of the circle is one hundred five metre, radius मतलब यहाँ से यहाँ तक का लेंथ कितना है, वन हंड्रेड फाइव मीटर। ओके, मतलब रेडियस कितना है, वन हंड्रेड फाइव मीटर। ओके, और दो मिनट मतलब ये कर रहा, मतलब इतना डिस्टेंस चल रहा है, मतलब ये तो हो गया रेडियस, तो हम इसका क्या निकालेंगे, सरकमफ्रेंस निकालेंगे, मतलब टू पाई, मतलब डिस्टेंस, मतलब यहाँ से स्टार्ट किया, आने में कितना लगा, तो देखो यहाँ पे निकाला है, ठीक है, टू पाई आर आएगा हमारा, और टी हमारा दो मिनट है, तो देखो यहाँ पे रेडियस ये है, ओके, रेडियस तो ये है, और टाइम मेरा इतना आएगा सेकेंड, वन ट्वेंटी सेकेंड, तो यही किया two pi r by T कर दिया। ओके, लास्टली इतना निकाल दिया। ओके, कुछ करना नहीं है, समझ लेना, आप लोग समझ लेंगे उसे अच्छी तरीके से। यदि नहीं समझ में आया तो बोलना, मैं पिछले वीडियो में ज़रूर इसको बताऊंगा फिर से। आप इसे समझो, खुद से समझो, कुछ करना थोड़ी है, छोटा मोटा है चीज़ है ये, काफ़ी ईजी है, नहीं तो मैं बता ही देता हूँ, नहीं तो तुम लोग बोलोगे समझ में नहीं आया सर। देखो यहाँ पे क्या है, जैसे कि टू पाई आर, ओके, पहले तो दो मिनट लग रहा, ठीक है, हमको इसका जैसे ये सर्कल है, ओके, इसका रेडियस वन हंड्रेड फाइव मीटर है, इसका सरकमफ्रेंस निकालना है, तो चलो पहले सरकमफ्रेंस निकाल लेते हैं। तो सरकमफ्रेंस क्या निकलेगा, सरकमफ्रेंस निकलेगा टू पाई आर निकलेगा। ओके, पाई की जगह पे हम लोग ट्वेंटी टू बाई सेवन इस्तेमाल करेंगे, तो two into twenty two by seven, okay, R कितना वन हंड्रेड फाइव मीटर, ओके, तो वन हंड्रेड फाइव मीटर, ओके, ऐसे है। तो हम इसको लिख कैसे सकते हैं, two into twenty two into hundred and five, okay, by seven, ये तो हो गया हमारा क्या, टू पाई आर आ गया। ओके, अब टी कितना है, तो टी हमारा कितना है, टी हमारा है टू मिनट, ओके, टू मिनट है, टू मिनट है, तो टू मिनट मतलब कितना होता है, टू इंटू सिक्सटी, मतलब साठ सेकेंड, तो एक मिनट में साठ सेकेंड होता है, तो दो मिनट में कितना होगा, टू इंटू सिक्सटी कर देंगे, मतलब एक सौ बीस आएगा। ओके, एक सौ बीस सेकेंड आएगा। ओके, अब जैसे, अब जैसे कि मान लो ऊपर में ये आया, ओके, हम लोग को डिवाइड करना है, ठीक है, टी से डिवाइड करना है, तो two into twenty two by, into hundred five by seven, ये हो गया हमारा क्या, two pi r by T, मतलब क्या, टी के जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, वन हंड्रेड ट्वेंटी लिखेंगे। ओके, वन हंड्रेड क्या लिखेंगे, ट्वेंटी, Okay, one hundred twenty. Okay, जब ये वन ट्वेंटी को कैलकुलेट करेंगे तो ये यहाँ पे आके हो जाएगा, सेवन से मल्टीप्लाई हो जाएगा। ओके, तो two into twenty two into hundred five, okay, by seven into one twenty. Okay, यही चीज़ आपको देखो यहाँ किया हुआ है, देखो टू यहाँ पे टू ये है, ट्वेंटी टू ये है, ये ट्वेंटी टू है, हंड्रेड फाइव, हंड्रेड फाइव ये किया हुआ, सेवन इंटू वन ट्वेंटी, वही सेवन इंटू वन ट्वेंटी जो यहाँ नीचे हम लोग लिखे हैं। ओके, हो गया, इसको कैलकुलेट कर दिया तो इतना आ गया। तो कितना उसका पर सेकंड का स्पीड कितना निकला, इतना निकला। ओके, बस यही है। अब आपका चैप्टर ख़त्म है। ओके, कुछ है तो कल हम लोग क्वेश्चन कुछ डिस्कस करेंगे यहाँ से। ओके, आज तक हम लोग रहने देते हैं इतना ही। ओके, इस चैप्टर ख़त्म है, अब हम लोग केमिस्ट्री में आएंगे। ओके, नाइन्थ क्लास का केमिस्ट्री में आएंगे, force and laws of motion, इसको अभी नहीं पढ़ेंगे, अभी केमिस्ट्री पढ़ेंगे अब कल से, कल से नहीं, कल तो इसको ये करेंगे। ओके, परसों से पढ़ेंगे क्या, तो हम लोग केमिस्ट्री में आएंगे अब। चलो फिर ठीक है, रहने देते हैं, आप लोग रिवाइज़ कर लो, चैप्टर तो ख़त्म हो ही गया, रिवाइज़ करो क्या है कैसे, ठीक है। चैप्टर आज तो Part 9 था, Part 9 में ही ख़त्म हो गया। फिर ठीक है, रहने देते हैं आज तक इतना ही, ठीक है। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लेना। ओके, इससे क्या हुआ कि जो भी इस सीरीज में चल रहा है आप तक पहुंच जाएगा, तुरंत पहुंचेगा, ठीक है। तो वीडियो को शेयर भी कर दो, एटलीस्ट जिनको ज़रूरत है उन तक ये वीडियो जरूर पहुंचाओ। ओके, ठीक है, तब रहने देते इतना ही। Thank you, जय हिंद, जय भारत।